बिहार के सियासत में मंत्री मुकेश सहनी की खूब चर्चा हो रही है, लेकिन आपको याद दिला दे कि एक वक्त था जब तेजस्वी यादव मुकेश सहनी को रिचार्ज कूपन बताया करते थे, लेकिन बिहार की सियासत में मुकेश सहनी के बयानों को आजकल क्यों खास माना जा रहा है, हम समझेंगे। हमारे वरिष्ठ सहयोगी शशि भूषण हमारे साथ हैं। शशि, मुकेश सहनी के बयानों को आज बिहार की सियासत में जिस तरीके से तवज्जो दी जा रही है, मतलब क्या है?
देखिए, मतलब इसलिए है गणेश, क्योंकि एक तो मुकेश सहनी खुद उत्तर प्रदेश में BJP को चुनौती दे रहे हैं, ये सच्चाई है और इस सच्चाई से BJP भी मुंह नहीं मोड़ सकती है। दूसरे ये कि बिहार में पिछले कुछ दिनों के अंदर जो बयानबाजी घटक दलों के बीच देखने को मिली है, उसमें मुकेश सहनी ने BJP पे भी निशाना साधा है, कई मामलों में JDU के ऊपर भी मुखर रहे हैं और BJP के नेता मुकेश सहनी पर ज़्यादा आक्रामक तरीके से हमला भी करते रहे हैं। लेकिन मौजूदा परिस्थितियां जो हैं बिहार में, उसमें दो चीज़ें हैं। पहली बात ये कि बिहार विधान परिषद का चुनाव होना है और दूसरी बात ये कि यूपी में जो विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी में मुकेश सहनी हैं, वहां उन्होंने सिंबल भी दिए हैं अपनी पार्टी के नेताओं को। इस बीच मुकेश सहनी का खुद का रिन्यूअल होना है, मतलब वो बिहार सरकार में मंत्री हैं, बात सबको पता है, लेकिन बिहार सरकार में मंत्री होने के साथ साथ विधान परिषद के सदस्य हैं और विधान परिषद का जो उनका टर्म है ना, वो शॉर्ट टर्म है, क्योंकि वो उपचुनाव में जीत करके आए थे, मतलब उपचुनाव में भेजे गए थे वो, तो उनका रिन्यूअल और जो आप रिचार्ज कूपन वाली बात कर रहे हैं, वो तेजस्वी यादव इन्हीं बातों की चर्चा अक्सर कहते थे विधानसभा में, बड़ा चुटीला अंदाज होता था जिसकी आपने शुरुआत की कि आपका रिचार्ज होगा या नहीं होगा। मुकेश सहनी को लेकर के आज डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद ने जो बातें कही कि आ, हम वीआईपी को विधान परिषद चुनाव में एडजस्ट नहीं करने जा रहे हैं, उनके साथ कोई अलायंस हमारा पहले भी नहीं रहा है। मुकेश सहनी ने आ, इन बातों का समर्थन ही किया है, लेकिन उन्होंने आज एक बड़ी बात कही है गणेश, और वो बड़ी बात यह है कि मुकेश सहनी कह रहे हैं कि BJP के नेताओं ने जो कमिटमेंट किया था हमसे, हमारे रिचार्ज को, मतलब हमारे रिन्यूअल को लेकर के, विधानसभा विधान परिषद टर्म को लेकर के, वो उनको याद रखना चाहिए। और मुझे हाफ टर्म मिला है, मतलब उपचुनाव में मैं गया था विधान परिषद और मुझे फुल टर्म चाहिए, ये आज दावेदारी। और इस बात को अगर BJP के नेता भूल रहे हों तो मुकेश सहनी ने इसको याद दिला दिया है। वो बयान पहले दर्शकों को सुनवा देते हैं, उसके बाद आप जो बोलेंगे उन सवालों का हम जवाब दे देंगे। पहले बयान सुनते हैं मुकेश सहनी ने दरअसल क्या कहा है आज जब डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद का बयान है उसके बाद।
बिहार के डिप्टी सीएम हैं और हमारे बड़े भाई हैं, उन्होंने सही कहा कि पिछले चुनाव जब भी हुआ था उस समय में वीआईपी उनके साथ नहीं था, हम पार्टी उनके साथ नहीं था और JDU भी उनके साथ नहीं था और वो अकेले चुनाव लड़े थे। तो सही बात है, हमारी तो 2018 में पार्टी बना है, हम लोग उसके साथ नहीं थे, ये सब किस कोई नहीं थे, तो शायद इस बार उनका मन होगा अकेले चुनाव लड़ने का। तो इसमें क्या है, जब भी बात होगा तभी बात विचार किया जाएगा। रहा कि हमारे एमएलसी की बात है तो तारकिशोर जी को ये अच्छा तरीके से पता है कि जब हमारी गठबंधन हुआ तो ग्यारह सीट और एक एमएलसी पे हुआ था और एक एमएलसी संपूर्ण छः साल के लिए हुआ था। तो अभी तो हमारी ड्यू है उनके ऊपर, जो उनको आने वाले समय में पूरा करना है। उसके बावजूद भी हमने बिहार में एनडीए में रहकर हमने राज्यसभा का चुनाव हुआ तो हमने BJP को समर्थन दिया, फिर एमएलसी का चुनाव हुआ तो BJP JDU को हमने समर्थन दिया, बिहार में उपचुनाव हुआ तो हमने दो, दोनों सीट पर जाके समर्थन दिया और मजबूती से काम किया। तो मुझे लगता है कि बिहार में एनडीए है और अगर आगे जैसे एनडीए खत्म होगा तो सब स्वतंत्र है चुनाव लड़ने के लिए।
देखिए गणेश, मुकेश सहनी ने जो कहा है वो हमने अपने दर्शकों को सुना दिया। अब है कि BJP क्या वाकई उनको रिन्यूअल करती है या वाकई कहीं और राजनीति बदल रही है, ये कई सवाल हैं जिनका जवाब शायद थोड़ा वक्त लगेगा। गणेश।
सबसे तो एक सवाल ये भी बनता है कि क्या मुकेश सहनी को इस बात का एहसास हो गया है कि आने वाले वक्त में बिहार की सियासत करवट ले सकती है?
देखिए, मुकेश सहनी को लेकर के एक बात कही जाती है कि उनकी पार्टी के चार विधायक जीते थे, मुकेश सहनी खुद चुनाव हार गए थे, तब उनको विधान परिषद भेजा गया। एक विधायक जो हैं वो आ, उनका निधन हो गया, मुसाफिर पासवान का सबको पता है। बोचहा में बाई इलेक्शन होना है, मुकेश सहनी उस सीट पर दावा करेंगे, उसको छोड़ेंगे नहीं, ये भी सबको पता है। लेकिन Mukesh Sahani के जो तीन विधायक हैं उनको लेकर के ये कहा जाता है कि वो कितने लॉयल हैं, कितने मुकेश सहनी के साथ हैं या नहीं है। देखिए, इसका लिटमस टेस्ट जब कभी होगा तो होगा, लेकिन फिलहाल मुकेश सहनी के पास तीन आंकड़े हैं, मतलब जो बहुत क्लोज मैंडेट है सरकार के पास इस वक्त, नीतीश सरकार के पास, उसमें तीन विधायकों की भी अहमियत है। तो मुकेश सहनी को एकदम से नाराज कर दिया जाए या मुकेश सहनी को, मुकेश सहनी जिस परिस्थिति में फिलहाल खड़े नजर आते हैं, उनके पास खोने के लिए बहुत नहीं है। अगर उनको आप विधान परिषद से मत भेजिए विधान परिषद में, अगर उनके मंत्री पद चला जाए उनका, तो वो तो कहेंगे ना कि उन्होंने निषाद आरक्षण की मांग की तो उनको जाना पड़ा, और वो इसके लिए तैयार दिखते हैं। मैंने उनसे बात की थी पिछले दिनों, तो वो इसके लिए तैयार भी दिखते हैं। लेकिन आज जो मुकेश सहनी कह रहे हैं उसका मतलब ये है कि वो फिलहाल BJP से पहला जो एश्योरेंस उनको मिला था पहले, BJP से पहले चाहते हैं कि BJP ही उनको विधान परिषद में रिन्यू करे। जो विधान परिषद की सीटें आने वाली हैं, चुनाव आने वाले हैं विधानसभा कोटे से, उसके लिए। गणेश।
बिल्कुल, तो शशि एक और आखिरी सवाल ये बनता है कि क्या मुकेश सहनी को बिहार में खोने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन पाने के लिए बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म मुकेश मुकेश सहनी को लग रहा है?
नहीं, उनको यही अपने आप में बहुत लग रहा है कि वो यूपी जा रहे हैं, योगी आदित्यनाथ को चैलेंज कर रहे हैं। उन्होंने संजय निषाद को BJP ने खड़ा किया उनसे मुकाबले के लिए, निषाद आरक्षण के सवाल को BJP ने खारिज किया। मुकेश सहनी को लगता है कि इस मुद्दे को लेकर के अगर वो आगे बढ़ेंगे तो जैसे बिहार में वो नेता बन गए। देखिए, Mukesh Sahani by nature politician नहीं है, उन्होंने बड़ा मैनेजमेंट स्किल से politics में अपने आप की एंट्री कराई है।
नहीं है।
आप याद करिए, पाँच साल पहले हमारे जैसे पत्रकार भी मुकेश सहनी को नोटिस नहीं लेते थे, ज़्यादा नोटिस नहीं लेते थे, इसलिए कि उनका राजनीतिक वजूद नहीं था।
एक मैनेजमेंट और साथ ही साथ एडजस्टमेंट जो अलायंस politics है, उसके बूते ही मुकेश सहनी आज की राजनीति में रेलिवेंट हैं, प्रासंगिक हैं बिहार में। तो मुकेश सहनी को पता है कि उन्होंने अब तक जो हासिल किया है, इसकी कल्पना शायद उन्होंने पहले नहीं की होगी, उन्होंने भी नहीं की होगी या उनके समर्थकों ने नहीं की होगी। इससे ज़्यादा वो पा सकते हैं, शायद इसीलिए वो प्रयास भी कर रहे हैं गणेश। तो पाना खोना राजनीति में और कई बार जो चीज़ें आपके पास हैं उनको सेक्रीफाइस करने से भी आपको फ़ायदा होता है। अगर मुकेश सहनी उन चीज़ों के लिए तैयार हैं तो बिहार के सियासत में आगे आपको बहुत कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है। अगर नहीं है तो बहुत ज़्यादा बदलाव भी नहीं होगा, क्योंकि अभी तो वो कह रहे हैं ना कि विधान परिषद में मेरा रिन्यूअल अब करा दीजिए BJP को।
लेकिन उन्होंने एक बात और कही कि BJP से बिहार में भले गठबंधन है, लेकिन उत्तर प्रदेश में वो लड़ाई लड़ेंगे। ये मकसद क्या है कि बिहार में दबाव BJP के ऊपर डालना चाहते हैं क्योंकि उत्तर प्रदेश में हम आपको नुकसान पहुंचा देंगे?
परिषद में तो कह रही है ना भारतीय जनता पार्टी की हमारा अलायंस विधानसभा में चुनाव में तो था, लेकिन मुकेश सहनी या वीआईपी से हमारा अलायंस परिषद में नहीं है। तो जिस लहजे में BJP कह रही है उसी लहजे में मुकेश सहनी भी जवाब दे रहे हैं, तो इसमें फर्क क्या है? मुकेश सहनी समझ रहे हैं कि जब JDU को BJP ने एंटरटेन नहीं किया उत्तर प्रदेश में, तो उनकी पार्टी को कैसे एंटरटेन करेंगे? तो ये ये भी इस फैक्ट का, इस जमीनी हकीकत का अंदाजा उनको है। आगे देखिए क्या होता है।
तंत्र मंत्र के बादशाह, भारत के जाने माने सर्वश्रेष्ठ
गुरु खान जी।
मिलेगा हर समस्या का समाधान गारंटी के साथ।
मेरी बेटी की शादी के लिए बहुत से रिश्ते आते थे, पर कोई ना कोई अड़चन पड़ जाती थी। इसी वजह से मेरा पूरा परिवार बहुत परेशान था। बाबा जी की दुआओं से आज मेरी बेटी एक बड़े घर की बहू बनी।
भटको चाहे जहां, काम होगा सिर्फ यहाँ। ग्रह कलेश, कर्ज मुक्ति, प्रेम विवाह, जादू टोना, पति पत्नी में अनबन, सौतन या दुश्मन से छुटकारा, विदेश यात्रा में रुकावट, फिल्मों में प्रवेश और कोर्ट कचहरी जैसी समस्याओं का समाधान।
सभी समस्याओं का समाधान गुरु खान जी। अभी कॉल करें nine eight two one seven zero seven nine nine six.